दोस्तों, आज की वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ cello का Aspro Marvo पेन। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि इसकी जो पैकेजिंग है वो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि ये एक प्लास्टिक के जार में आया है। पर ये आपको प्लास्टिक का जार तभी मिलेगा जब आप एक साथ 25 पेन एक साथ लेते हो, और जिसका कॉस्ट है टू फिफ्टी रुपीज़। और अगर आपको सिंगल पेन लेना है तो वो भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, टेन रुपीज़ पर पेन टेन रुपीज़ होगा। और आप देख सकते हो मेड इन इंडिया है और ये बॉल पेन है और अवेलेबल इंक कलर इसका ब्लू है। बाकी आपको ब्लू, ब्लैक और रेड इन तीनों कलर में आपको मार्केट में रिटेल प्राइस पे मिल जाएगा, जो कि टेन रुपीज़। और बाकी अगर आपको और कुछ पढ़ना है तो आप पढ़ सकते हो। बाकी आ, आपको यहाँ दिख रहा होगा कि एक वाइट और एक ब्लैक कलर का बॉडी कलर पेन है। पर मैंने आ, जैसा कि अभी मैंने बताया कि ये ब्लू, तो मैंने आ, ये दोनों कलर के जो बॉडी कलर पेन है वो इंक दोनों की ब्लू है। बाकी आप देख सकते हो, अगर आपको कुछ देखना है इस जार में तो इस जार को ओपन करते हैं और चलिए एक ब्लैक और एक वाइट कलर का पेन निकाल लेते हैं। बाकी इस जार को बंद करके रख देते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हो दोनों के दोनों पेन सेम है, डिफरेंस कुछ भी नहीं है, बस बॉडी कलर का डिफरेंस है। तो वाइट वाला लेते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है cello Aspro, cello Aspro लिखा हुआ है। और बाकी अगर मैं ढक्कन की बात करूँ, आप देख सकते हैं एकदम छुटकू सा ढक्कन है और इसमें एक स्टॉपर भी लगा रखा है ताकि इंक ड्राई ना हो जाए। तो और ये पेन रिफिलेबल है, तो आप इसको ये पीछे से ऐसे खोल सकते हो। तो ये देखिए, तो ये इसकी रिफ़िल, तो आप देख सकते हो रिफ़िल इसकी एकदम पतली सी है और पर इसकी जो लास्टिंग टाइम है वो अच्छी खासी है। तो आपका one to one point five months ये आराम से आपका चल जाएगा, चाहे आप इसको रफ़ या फेयर दोनों में यूज़ कर सकते हो। तो आ, पर मुझे रिफ़िल में एक चीज़ डिसएडवांटेज लगी, वो है कि इसमें रिफ़िल इंडिकेशन नहीं है, मतलब ट्रांसपेरेंट रिफ़िल नहीं है, तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि इसकी रिफ़िल मतलब ख़त्म कब होगी या कितनी भरी हुई है। तो ये एक डिसएडवांटेज है। तो आइए इसको फिर से डाल देते हैं अंदर। और अगर मैं लुक वाइज की बात करूँ तो आप देख सकते हैं इसका लुक बहुत ही अच्छा है टेन रुपीज़ के प्राइस के हिसाब से। हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो कैप का जो क्लिप है उस पर भी एक अच्छा सा लोगो बना हुआ है, जो कि मतलब दिखने में सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हो।
और बाकी अगर पेन के बाकी डिज़ाइन की बात करूँ तो वो भी बढ़िया है। तो ओवरऑल डिज़ाइन वाइज भी सही है। तो एक बार आप इस ब्लैक वाले पेन के ऊपर भी एक लुक मार लीजिए। तो इसमें भी वही सेम जगह पे सेम लोगो और सेम जगह पे वही cello marvo लिखा हुआ है। और बाकी वही सेम पेन है, बस कलर डिफरेंस है, उसके अलावा और कुछ भी नहीं है, जैसा कि आप देख ही सकते हो। आ, इसकी मैं आपको इसकी भी मैं रिफ़िल दिखा देता हूँ। वही सेम वाइट वाली रिफ़िल है, कोई डिफरेंस नहीं है उसमें, और अंदर भी बिल्कुल वैसा ही है। तो चलिए मैं अब आपको इससे लिख के दिखा देता हूँ कि ये लिखता कैसा है। तो ये हमारा पेन, तो जैसा कि आप देख सकते हो पेन बिल्कुल ही एकदम आराम से स्मूथ लिख रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। और देख सकते हो कि कहीं पर भी इसने इंक मतलब लीव नहीं करा है, कोई स्पेस नहीं है, बहुत अच्छा और स्मूथ पेन है। और थिकनेस भी आप देख सकते हैं, इसकी थिकनेस भी अच्छी खासी है, इसकी 0.7 mm की टिप है, तो बोल्ड और मोटा भी लिखता है, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और मैं आपको एक बार ये ब्लैक वाले पेन से भी लिख के दिखा देता हूँ, जबकि इसका भी इंक कलर ब्लू ही है, फिर भी मैं आपको एक बार लिख के दिखा देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये बस बॉडी कलर का डिफरेंट डिफरेंस है, ताकि मतलब थोड़ा सा लुक थोड़ा सा चेंज हो जाए। बाकी आ, इन दोनों का ही जो इंक कलर है वो सेम है, आप जैसा कि देख सकते हो। और अभी मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था कि इसमें ब्लू ब्लैक रेड तीनों कलर आते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि हम लोग डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे कि ब्लू कौन सा है ब्लैक कौन सा है। तो आप कैप का जो टिप है, ये कैप का टिप से आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। अगर कैप का टिप ब्लू है तो वो ब्लू पेन है, और ब्लैक है तो ब्लैक, और रेड है तो रेड है। आ, तो आप बस इसी से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो कि ये आ, पेन के इंक का जो कलर है वो कौन सा है। तो बहुत ही सिंपल तरीका है। तो अगर मैं इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात करूँ तो मुझे इसमें ज़्यादातर एडवांटेज ही दिखे। स्मूथ लिख रहा है, ज़ीरो पॉइंट सेवन एम एम की टेप है, बोल्ड है, डिज़ाइन वाइज भी ठीक है, और प्राइस वाइज तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, सिर्फ टेन रुपीज़ का है। और वैसे बॉडी मटेरियल जो है प्लास्टिक का बना हुआ है, थोड़ा सा चीप क्वालिटी के प्लास्टिक का है, वो मतलब टच करके पता चल रहा है, पर आपको टेन रुपीज़ में इतना मिल रहा है वो भी बहुत है। और साथ में आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको ग्रिप भी मिल रहा है। ये देखिए यहाँ पे ग्रिप भी बनाया गया है टेन रुपीज़ के पेन में, ताकि इसको होल्ड करने में कोई भी दिक्कत ना आए।
तो दैट्स अ पॉजिटिव पॉइंट. तो डिसएडवांटेज तो मुझे इस पेन में एक भी नहीं दिखा। हाँ, एक के अलावा मैं भूल गया था कि इसके जो रिफ़िल है उसके रिफ़िल में बिल्कुल भी इंडिकेशन नहीं है कि इंक कितना ख़त्म हो रहा है नहीं हो रहा है, जिसमें मेन प्रॉब्लम आता है एग्ज़ाम वगैरह में, तो आपको पता ही नहीं चलता कि आपकी रिफ़िल भरी हुई है या ख़त्म हो गई है। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपको डेली लिखने का काम होता है और ख़ासकर रफ़ या फेयर चाहे जो भी हो आपके हिसाब से, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ये ट्वेंटी फाइव पेन का एक साथ लें। तो आपको इससे फ़ायदा क्या होगा, आपको एक ये प्लास्टिक जार भी फ्री मिल जाता है। और साथ ही अगर आपको आ, इसी चीज़ को ऑनलाइन लेते हो तो आपको टू फिफ्टी रुपीज़ की जगह आपको थोड़ा डिस्काउंटेड प्राइस में मिल जाता है, तो उसमें आपका बेनिफिट रहेगा। वैसे ये स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ, तो आप लो या ना लो मुझे कोई फ़र्क पड़ता नहीं है। तो थैंक यू. तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो अगली वीडियो में जल्दी एक नए टॉपिक टॉपिक के साथ मिलेंगे। तो बाय बाय।